हेलो एवरीवन, और आज की recipe है भरवा भिंडी, एकदम इंस्टेंट, बहुत टेस्टी। चलिए recipe शुरू करते हैं। इसके लिए शुरुआत होगी भिंडी से। भिंडी आप लीजिएगा थोड़ी छोटी साइज़ की, जितनी फ्रेश और टेंडर होंगी उतनी ही आपकी भरवा भिंडी अच्छी बनेगी। धो के बहुत अच्छी तरह से सुखा लीजिए, बिल्कुल मॉइस्चर इसमें नहीं होना चाहिए। टिप एंड बॉटम काट दीजिए और इसके बाद लेंथ वाइज भिंडी को स्लिट लगाइए। आपको ऑल the way through भिंडी को नहीं काटना है, सिर्फ एक साइड आप इसको स्लिट लगाइए। इधर ही हम मसाला भरेंगे। आप देखिए मैं सिर्फ आधा भिंडी को काट रही हूँ, पूरा काट देंगे तो भिंडी दो में हो जाएगी और फिर उसको आप भर नहीं पाएंगे। तो ऐसे ही स्लिट लगा लगा के मैं सारी भिंडी तैयार कर लूँगी और फिर इस भिंडी में भरने के लिए जो मसाला बनाना है उसकी तैयारी करते हैं। एक छोटे बर्तन में लीजिए लाल मिर्ची का पाउडर, चाट मसाला, ये है आमचूर का पाउडर, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा गरम मसाला, ये है धनिया और सौंफ का पाउडर, थोड़ा ज़्यादा ये जाएगा। और इसके बाद डालिए इसमें नमक। नमक उतना लीजिएगा जितनी आपकी भिंडी है, यानी बिल्कुल स्वाद के हिसाब से। थोड़ा धनिया का पाउडर मैंने और डाला है और अभी सारी चीज़ें अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। ये हो गया आपका भिंडी में भरने के लिए मसाला तैयार। आप चाहें तो इसमें थोड़ी हल्दी डाल सकते हो, बट ट्रस्ट मी ज़रूरत नहीं है, डाली भी नहीं जाती। और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद ये देखिए मसाला है रेडी। अब जो भिंडी आपने तैयार करके रखी है उसमें जहाँ आपने जो वो स्लिट लगाया है ना, उस स्लिट में ये थोड़ा-थोड़ा मसाला भर दीजिए। ध्यान दीजिए बहुत ज़्यादा मसाला भरने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ इतना मसाला इस भिंडी में डालिए जितना आपको लगे कि इस भिंडी को स्वाद देने के लिए काफ़ी होगा। नमक का बहुत ध्यान रखिएगा, इस पूरे मसाले में उतना ही नमक होना चाहिए जितनी आपकी पूरी भिंडी को ज़रूरत है। आ, मसाले के हिसाब से मत डालिएगा कि आधा चम्मच नमक, एक चम्मच नमक, ऐसा नहीं। ध्यान से जितनी भिंडी को नमक की ज़रूरत है उतना ही नमक डालें और भिंडी ऐसे भरें कि इसमें से मसाला बाहर नहीं आए। बहुत ज़्यादा आपको इसे you know stuffed नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा ये पाउडर मसाला काफ़ी रहता है। सारी भिंडियों को बस इनफ मसाला भर के आप तैयार कर लीजिए और एक बार सारी भिंडियाँ तैयार हो जाती हैं तो फिर इनको हम छौंकने की तैयारी करेंगे। भिंडी रेडी हो चुकी है, बिल्कुल ज़रा सा मसाला मेरा बचा था तो यहाँ पे अब इन भिंडियों को हम भुनेंगे। थोड़ा सा सरसों का तेल अच्छी तरह से स्मोक कर लिया है मैंने और इसमें ऐड किया है भिंडी। इन भिंडियों का स्वाद सरसों के तेल में बेस्ट आता है, बट अगर आप सरसों का तेल नहीं खाते, आपको उसका स्वाद नहीं पसंद है, तो आप जो चाहें वो ऑयल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब भिंडी इसमें डालिए और इन्हें थोड़ा-थोड़ा स्टर कर लीजिए सो that हर भिंडी पे तेल की कोटिंग आ जाए। अब ये भिंडी आपको स्लो फ्लेम पे नहीं पकानी है। जो भी मसाला बच गया था ये भी मैंने ऊपर से स्प्रिंकल कर दिया है। ये भिंडी बहुत फ्रेश और टेंडर थी, छोटी-छोटी थी, तो ये बहुत जल्दी पक गई। आप भिंडी को थोड़ा सा बीच-बीच में चलाते रहिए, ढक्कन लगा लगा के पकाते रहिए।
ये भिंडियाँ थोड़ी थोड़ी ब्राउन होने लगेंगी। ये देखिए इस तरह से। बस सारी ही भिंडियों को थोड़ा अच्छा ब्राउन कलर आ जाए तब तक आपको इन्हें पकाना है। ऐसा करने से भिंडी अच्छी तरह गल भी जाएंगी और थोड़ी सी क्रिस्पी भी हो जाएंगी। मैं आपको बता रही थी आप जितना फ्रेश और छोटी भिंडी लेंगे वो इस recipe के लिए बेस्ट है। थोड़ा इसे मीडियम फ्लेम पे पकाते रहिए और ये देखिए कितनी अच्छी कुरकुरी सी ब्राउन ब्राउन भिंडियाँ तैयार हो गई हैं। इसका स्वाद अमेजिंग होता है। They make excellent side dish. Paratha के साथ खाने के लिए भी बहुत अच्छी लगती हैं। आप कढ़ाई को इस तरह टेढ़ा करके गैस पर ही अरेंज कर दीजिए तो इससे क्या होगा, एक्स्ट्रा ऑयल भिंडी से निकल जाएगा। If you are conscious about this extra oil, I always use this trick. पाँच एक मिनट ऐसे रख दीजिए तो एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाएगा। Then you can serve your bhindi. Try them, you would love this recipe. They taste amazing. Thank you for watching.